Hello and welcome students, आज के इस वीडियो में हम लोग DAV class 8 का हिंदी चैप्टर नंबर 8 के सारे क्वेश्चन आंसर करने वाले हैं। तो और बाकी चैप्टर्स के भी वीडियो के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का क्वेश्चन नंबर 1। तलवार का महत्व होता है मयान का नहीं, इस उदाहरण के द्वारा कवि क्या कहना चाहते हैं? उत्तर होगा, तलवार का महत्व होता है म्यान का नहीं, इस उदाहरण के द्वारा कवि यह कहना चाहते हैं कि हमें साधु अर्थात ज्ञानी व्यक्ति के ज्ञान को महत्व देना चाहिए, न कि उसकी जाति को। प्रश्न 2, छोटे से घास के तिनके की निंदा क्यों नहीं करनी चाहिए? इसका उत्तर है, छोटे से घास के तिनके की निंदा नहीं करनी चाहिए क्योंकि जब यही तिनका हमारी आंख में पड़ जाता है तो हमें बहुत पीड़ा होती है। प्रश्न 3, कठोर वचनों का मनुष्य पर क्या प्रभाव पड़ता है? इसका उत्तर होगा, कठोर वचन सबसे बुरा होता है। कठोर वचनों का मनुष्य पर यह प्रभाव पड़ता है कि इनसे वे दुखी हो जाते हैं और उनका उत्साह कम हो जाता है। प्रश्न 4, स्वाति नक्षत्र की बूंद केला, सीप तथा सर्प मुख में गिरकर क्या क्या रूप धारण करती हैं? उत्तर, स्वाति नक्षत्र से गिरने वाली बूंदें जब केले के पेड़ पर गिरती हैं तो चूना, सीप में गिरे तो मोती और सांप के मुख में गिरे तो विष बन जाती है। प्रश्न 5, सज्जनों को बार बार क्यों मना लेना चाहिए? उत्तर, जिस तरह मोतियों की माला के टूटने पर उसे बार बार हम धागे से पिरोते हैं, ठीक उसी प्रकार सज्जनों को बार बार मना लेना चाहिए क्योंकि सज्जन व्यक्ति का साथ बड़ी मुश्किल से मिलता है। प्रश्न 6, लाख उपाय करने पर भी बिगड़ी बात नहीं बनती, उदाहरण द्वारा स्पष्ट कीजिए। उत्तर, जिस प्रकार दूध के फट जाने पर उसे जितना भी मथा जाए उससे मक्खन नहीं निकल सकता, ठीक उसी प्रकार लाख उपाय करने पर भी बिगड़ी बात नहीं बनती। अगला प्रश्न 7, पाठ के आधार पर सही कथन के सामने सही और गलत के सामने गलत का निशान लगाइए। तो देखिए यहाँ पे सबके सामने मैंने निशान लगा दिए हैं, आप इसको देख करके अपने भर लीजिएगा। अब हमारा है बातचीत के लिए। तो पहला प्रश्न है, कवि ने अमृत की धार किसे बताया है और क्यों? तो उसका उत्तर होगा, कवि ने अमृत की धार साधुओं की वाणी को बताया है क्योंकि साधुओं की वाणी समस्त प्राणी के लिए शीतलता पहुंचाने वाली होती है। प्रश्न 2, बिना पानी जलज को कौन नहीं बचा सकता? बिना पानी के जलज को सूर्य की किरणें नहीं बचा सकती है। प्रश्न 3, कवि बिहारी श्री कृष्ण के किस रूप को मन में बसाना चाहते हैं? इसका उत्तर होगा, बिहारी श्री कृष्ण के उस मनोरम रूप सौंदर्य को सदा के लिए अपने मन में बसाना चाहते हैं जब श्री कृष्ण के सिर पर मुकुट, कमर में काछनी, हाथ में वंशी और हृदय पर वैजयंती माला धारण किए हों। अगला प्रश्न 4, श्री कृष्ण के श्यामल शरीर पर पीले रंग के वस्त्र कैसे लगते हैं? उत्तर, श्री कृष्ण के श्यामल शरीर पर पीले रंग के वस्त्र ऐसे लगते हैं मानो नीलमणि पर्वत पर प्रातःकाल की किरणें पड़ रही हों। अगला प्रश्न 5, मन कांचे नाचे वृथा से क्या अभिप्राय है? तो मन कांचे नाचे वृथा में यह अभिप्राय है कि जब हमारा मन दुर्भावनाओं से भरा हो तो नाच गाकर भी ईश्वर को नहीं रिझाया जा सकता।
अब है अनुमान और कल्पना। पहला प्रश्न, यदि आपका निकट संबंधी या कोई मित्र आपसे रूठ जाए तो आप क्या करेंगे? उत्तर, यदि मेरा कोई निकट संबंधी या मित्र रूठ जाए तो मैं सबसे पहले यह जानने की कोशिश करूंगी कि वह क्यों रूठा है। इसके बाद मैं हर संभव प्रयास करके के रिश्ते को फिर से पहले जैसा मधुर बनाने का प्रयास करूंगी। अगला प्रश्न दो, विपत्ति के समय आपका मित्र कुछ रुपए मांगने आया और आपने उसे मना कर दिया। कल्पना कीजिए कि वह आपके बारे में क्या सोच रहा होगा। उत्तर, ऐसे समय में यह मित्र की मानसिकता पर निर्भर करता है कि वह मेरे बारे में क्या सोच रहा होगा। अगर वह समझदार है तो उसे यही लगना चाहिए कि मेरी कोई मजबूरी रही होगी जिस वजह से मैंने उसे मना कर दिया, और दूसरी स्थिति में यह सोच भी आ सकती है कि मैंने दोस्ती नहीं निभाई। अब हमारा है भाषा की बात। नीचे दिए गए अधूरे दोहों की पंक्तियों को खोजकर उन्हें पूरा कीजिए। तो क, साईं इतना दीजिए जामे कुटुंब समाए, तो इसका होगा मैं भी भूखा ना रहूं साधु न भूखा जाए। ख, रहीमन निजमन की विधा मन ही राखो गोइत, इसमें होगा सुनी अठिले हैं लोग सब बांटी न लिहे कोई। ग, बोली एक अमोल है जो कोई बोली जाने, ये तराजू तौली के सब मुख बाहर आनी। अगला है बोलचाल की क्षेत्रीय विशेषताओं के कारण शब्दों के उच्चारण में परिवर्तन होता है। जैसे बिगड़ी शब्द बिगड़ी बन जाता है, शैल शब्द सैल हो जाता है। उच्चारण के परिवर्तन से वर्तनी भी बदल जाती है। पाठ में आए निम्नलिखित शब्दों के प्रचलित रूप लिखिए, जैसे तैसा ही, वैसा ही, पायन, पैर, गुण, गुण, कोऊ, कोई। अब हमारा अगला है जीवन मूल्य, जिसमें पहला है आपको किस दोहे ने सर्वाधिक प्रभावित किया और क्यों? तो इसका उत्तर होगा मुझे कबीर के इस दोहे ने सर्वाधिक प्रभावित किया कि जिसमें बताया गया है कि साधु ने जा, साधु से जाति ना पूछो, पूछ लो ज्ञान, क्योंकि हमें कभी भी अच्छे व्यक्तियों से भेदभाव नहीं करना चाहिए, हमें उनसे ज्ञान लेना चाहिए। नंबर टू, हमें अपने मन की व्यथा दूसरों को क्यों नहीं बतानी चाहिए? तो हमें अपनी समस्या किसी को भी नहीं बतानी चाहिए, क्योंकि वे हमारी समस्या सुनकर समाधान करने की बजाय हमारी समस्या का विज्ञापन कर देंगे और मन ही मन यह सोचकर खुश होंगे कि ठीक हुआ, इस समस्या से मैं पीड़ित नहीं हूँ। तो आज का आपका ये पाठ यहाँ पर समाप्त होता है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।